धनू राशी वालो, मेरी ये तीन बात मानलो, आपको धन के चुम्बक बनने से कोई नहीं रोक सकता, हाँ काम तो आपको करना ही पड़ेगा, लेकिन उसका आर्थिक फल आपको मिलना शुरू हो जाएगा जै शनी देव, जै श्री गृष्णव, मैं हूँ आपकी गुर्मारुक्मनी, आपकी गुरू, आपकी मा, आपकी गाइट, आज बात करेंगे हम सबसे पहले कि आपको कौन से भगवान जी की रोजाना पूजा करनी चाहिए, ताकि आपको धन की सफलता मिले, कौन से मंत्र का करते रहें, या कौन से स्तुति या स्तौत का पार्ट करें, दूसरा जानेंगे कि आपका फीवरिबल कलर कौन सा है, जो आपको धन का अकृष्ण केंद्र बना देगा, कौन सा है आपका लखी कलर, और उसको कैसे यूज़ करना है, अपनी लाइफ में कहां तहां उस कलर को चौंब लगा सकते हैं, तीसरा जानेंगे अपनी जनमकुली से, कि हमारे धन के कौन कौन से घ्रह होते हैं, मैं आपको सिखाऊँगे आपकी जनमकुली में आप अपने धन के घ्रह को कैसे बीखें और कैसे उसे मजबूत करें, तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली बात जो धन के चुम्बक बनने के लिए आपके लिए ज़रूरी है वो है अपने घर में नियमित लूप से पूजा करना लेकिन अक्सर लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि गुरुमा हम पूजा किसकी करें किसकी पूजा करने से हमें आर्थिक लाब होगा लाइफ में हमारे धन की कमी नहीं होगी धन की तंगी घर में नहीं आईगी एक बात को हमेशा याद रखे आप अगर घर ग्रस्ती में है तो घर ग्रस्ती में भगवान श्री विश्नु और माता लक्षमी की पूजा जरूर करनी चाहिए क्योंकि हमारे पालनहार तो भगवान विश्नु ही है और उनकी अरधांगली माता लक्षमी वही तो हमें धन संपदा देगी संपत्ती देगी जो ही चीजें आप ग्रस्ती को सजाने के लिए चाहते हो ग्रस्ती को अच्छे से चलाने के लिए चाहते हो वो लक्षमी जी ही जितो देगी तो इसलिए आपको लक्षमी जी और विश्नु की पूजा नियमित रूप से रोजाना करनी चाहिए और उससे पहले कोई भी घर में पूजा शुरू करो गनेश जी की पूजा ज़रूर करनी चाहिए ताकि आपके पूजा पाथ में जो आप भगवान से प्राथना कर रहे हो उसमें कोई विग्न बाधा ना आए वो सर्व पूज़ देव है सबसे प्रथम उनको पूजा जाता है तो आपने गनेश जी को पहले ध्यान करना है उनकी पूजा करनी है उसके बाद विश्नु जी और लक्षमी जी को साथ में पूजना है अब हमारी सबसे बड़ी गलती यह है कि हम लक्षमी जी को किवल दिवाली पर पूजा करते है अब माता लक्षमी को कभी-कभी याद करोगे तो वो भी तो गूले बिसरे ही तुमारे घर आएंगी रोज-रोज तो आएंगी नहीं अगर रोजाना उनको घर में बुलाना है अपने धन को भंडारों को भरे रखना है अपने पैसों को कोई दिक्कत ना हो हर तरफ से आते रहे हर खर्चा, हर जरूरत आपके घर की पुरी होती रहे उसके लिए माता लक्षमी की रोजाना पूजा करो और विशेश रूप से उनका जो श्री सुक्त है जो रिगवेद में जो रिचाएं दी गई है उसमें श्री सुक्त नाम का एक पाट है इस पाट को रोजाना आपको करना चाहें अगर संस्क्रिक पढ़ नहीं सकते हैं तो कम से कम आप इसको सुने कहते हैं जो भी व्यक्ति इन 15 रिचाओं का पाट करता है माता लक्षमी हर ओर से हर दिन उसके घर आती ही रहती है और ये मैंने स्वेम अनुभव किया है मेरे जितने भी भक्त हैं जितने भी शिश्य हैं पूरी दुनिया में अगर उनको धन संबंदी कोई दिक्कत होती है तो हम यही सजेस्ट करते हैं अपने स्वेम के लिए भी बहुत समय से क्योंकि एक मंदिर को चलाने के लिए एक आश्रम को चलाने के लिए एक धार्मिक संस्था को चलाने के लिए भी तो अर्थ की आवशकता है तो उसको चलाने के लिए मैं स्वेम इसका प्रेयोग करते हूँ और मेरी जितने भी भक्त है जब उनको आर्थिक दिक्कत आती है तो वही सजेस्ट करते हूँ आप लोगों के लिए जो हमने नोगरे का लौकिट बनाया है जिसे हम सर्वमनोकामना सिध्य लौकिट कहते हैं उसमें भी हमने एक करकोड़ी लगाई है तो तब उसका फल आपको कई गुना होकरके मिलता है माता लक्षमी प्रसन होते हैं और जितने भी लोगों ने आज तत सर मनोकामना से दी लौकेट पहना है उनके आर्थिक समस्या जरूर दूर हूँ है अगर आपको धन सम्मंदी ऐसी समस्या है तो आप श्री सुप्त कारोजाना पाठ करें और चाहे तो हमारी गुर्मा फाउंडेशन एवं शरीपीट मंदीर से आप वो लौकेट यापने लिए पंगा सकते हैं इसके साथ ही बहुत इंपोर्टन बात आपको बताते हैं कुबेर जी की स्थापना भी आपको अपने घर में जरूर करनी चाहें कुबेर जी धन संपत्ति की देवता है जैसे मातलक्षमी है प्रोस्पेरिटी देती है पूरा जितना भी ऐशो अराम है वो मातलक्षमी की कृपासी मिलता है लेकिन धन जो है जो कोश है जो कोश भरता है वो कुबेर जी की कृपासी बढ़ता है अब आपको कुबेर जी को दिवाली पे स्थापित करना चाहिए और उनकी मूर्ती भी हर दिवाली चेंज करनी चाहिए क्योंकि मिट्टी की जो प्रतिमा होती है, मिट्टी की जो मूर्ती होती है, वो खंडित हो जाती है जैसे जैसे आप पूजा करोगे, तिलक लगाओ के, उनको माला चढ़ाओ के, तो जगे जगे से वो फंडित होने लगती है, तो इसलिए हर दिवाली उसको चेंज करते हैं, अब दिवाली पे ऐसा नहीं, एक बार आपने पूजा किया, भगवान को ले के आया और फिर वो जो आदिशंक्राचारी जी ने हमको दिया है, उस स्त्रोत्र का भी आप पार्ट कर सकते हैं निरंतर, लक्षमी जी कुबेर जी को आप ये पार्ट सुनाएं, और फिर देखें, आपके घर में कमी भी धन की कमी नहीं होगी, दूसरी बात जो आपको मेरी माननी है, ताकि अगर आपके राशी धनुराशी है, यानि की सेगितेरिस राशी है, और आप धन के आकरशन केंदर बनना चाहते हैं, तो आपका जो फीवरिट और लखी कलर है, वो है येलो, आप येलो को जितना यूज करोगे, आपके लिए बहुत फीवरिबल होगा, वैसा आपके और ख पड़े जो पहनते हैं, उसमें यूज कर सकते हैं, जितना जादा आप अपना फीवरिबल लखी कलर यूज करेंगे, उतना जादा वो आपको बेनिफिट करेगा, धन को आपके और आखरश्रित करेगा, आप चाहे तो इसको अपने वाल कलर में भी यूज कर सकते हैं, यान या टेबल का जो कवर है, उसमें यूज कर सकते हैं, ये आपको बहुत बेनिफिट करेगा, ओफिस है आपका कोई या शॉप है, उसमें भी आप अपना फीवरिबल कलर जितना यूज करेंगे, वो उतना आपको अच्छी वाइब्रेशन लेकर कर आएगा, साथ ही आपके ज साथ हो करें, और जितना लख कर सकते हो, तो हमेशा अपने अपने लखी कलर को अपने फीवरिबल कलर को ही आप जॉइस करें, और दीन मत समझ एगा, Torah च्छी अभी अपने जग़सं गांगे, ये आपको करेंगे, ये ये जग़स्टी किया आप की अप को बता दिया है तो हम बस ये तीन उपाई करके घर पे बैठ जाएंगे और धन हमारी और खूब चल के आता जाएगा देखो मेहनत तो आपको करनी है करम तो प्रधान है ही इस करम भूमी में लेकिन हाँ जो मेहनत कफल आपको नहीं मिल रहा है इस तरह के उपाई करने से वो म बहुत उपाई कर लिए है ठक गए है समझ नहीं आता क्या करें तो बिल्कुल मत परिशान होई आपकी गुरुमा हमेशा आपके साथ है जिन लोगों के पास धनकी कमी है उनने के लिए हम फ्री जंदा दर्पार लगाते हैं आपको किसी भी गुरुबार सुभे 11 बजे से 2 अब जितक आकरके हमसे मुलाकात कर सकते हैं एक रुप्या हम उसमें चार्ज नहीं करते हैं आपको free उपाई बताएंगे आपकी कुली देखेंगे आपको बरामश देगे जिसके कुली भी नहीं है उसकी face reading करेंगे उसका चेहरा देखे उपाई बताएंगे और प्रभू की कृपा है हमारे गुरुदेव का आशिरवाद है अब तक जिसको भी उपाई बताए है उसको फलित भी होते हैं और सही भी सिथ होते हैं अगर आपको धन की समस्या नहीं है घर बैठे बैठे उपाई लिना चाहते हो फिर भी चिंता मत करो वीडियो कॉल अपॉइंटमेंट आप गुक करा सकते हैं, जो नंबर आपके पास हमारी संस्था के फ्लाश हो रहे हैं, हमारे मंदिर के फ्लाश हो रहे हैं, उस पर आप कॉल कीजे और वहां से सारी इंफॉरमेशन लेके आपको ऑटोमाटिकली जो अपॉइंटमेंट है उसमें included होता है, क्या लगता है आपको उपाई काम करते हैं, या आपको लगता है ये सारी चीजे सुपरस्टिशन हैं, अंधविश्वास हैं, तो चलो किसी से मिलवाती हो, जिन्होंने उपाई किये हैं और उनको उसका प्रभाव भी महसूस हुआ है, उसके बाद आपको बताऊंगे कि अपने जनमकुली में घरे आपने धन वाले कैसे देखने हैं, गुरुमा जैशनी देख, दोहजार बीस में मैंने आपसे कॉंटेक्ट किया था, और आपने मुझे पिछ रतने धारन करने के लिए थे, जिनमें एक मीलम है, एक मुगा है, एक अमेरिकन डाइम अरेस्ट उस केस में जो की एक ऐसा केस था जिसमें फेक एफ़ एयर दर्ज हुई थी, आपने बताया था कि अरेस्ट होने के चांसे हैं, लेकिन आपने जो स्टोन्स पैनाए थे, उनसे मैं अभी तक बच्चा हुआ हूँ, और 2020 में सभी के काम डाउन होगे थे, लेकिन हमारा काम बढ़ गया था, 2020, 2021, 2022 में भी हमारा काम बढ़ा है, इंक्रीमेंट भी हुए है, तो इसके लावा मैंने फिलाल अभी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, एक पिताजी की तरब से मिदी हुई है, वहाँ थोड़ा फाइदा हुआ है, थोड़ी सेविंस करके अपना पुद्धा एक छोटा सा कंडरा बना लिया है, जिसको मैं कह सकता हूँ कि मेरा घर है, तो यह सभी मुझे लगता है, आपको ध्यान में रखनी है, वो है आपकी जनमकृली के घर, अब मैं आपको आपकी जनमकृली देखना सिखाती हूँ, जिसमें आप अपने धन की स्थि जिवा होता है, उसको खोल लीजे, अब इसमें आपने तीन ग्रहों को देखना है, क्योंकि धन संबंदी तीन ग्रह जीवन में बहुत जरूरी होते हैं, सबसे पहला है शुक्र, शुक्र ग्रह अगर व्यक्ति का अच्छा है, तो उसको धन की कमी नहीं होती है, उसके पास ह पार सुख सुविधा होती है, उसको कहीं से भी एक लग्शूरियस लाइफ मिल जाए, चाहे ऐसा व्यक्ति किसी भी गरीब घर में जनम ले, लेकिन धीरे-धीरे करके उसके जीवन में ये सारे सुख सुविधाय, चाहे वो घर हो, चाहे गाडी हो, चाहे अच्छा रहन सहन अच्छा कपड़े, अच्छा खाना हो, उसे सब कुछ मिलता है, क्योंकि शुक्र जो है वो लक्षमी के कारत है, तो आपको ये ध्यान में रखना है, जहां भी आपकी जनम कुंदी में शुक्र लिखा है, वो शुक्र देख लीजे, कहां बैठे हैं, जो मैं आपको दिखा ही हूँ टेबल, उस टेबल को ध्यान से देख लो, शुक्र इन घर में या इन राशी में बैठे नहीं होने चाहिए, सबसे पहला तो इंपोर्टन चीज आपको देखनी है, आपका शुक्र नीच का ना हो, यानि कि छे नंबर राशी में नहीं बैठा हो, अगर छे नंबर इसका मतलब वो नीच का है, आपको शुपल नहीं देगा, धन की तंगी बनी रहेगी, धन से परिशान रहेगी, अगर उच्च का है, बारा नंबर में बैठा है, बारा नंबर राशी में है, मीन राशी में, तो समझ लीजे, बहुत अच्छा है, धन की स्थिती हमीशा अच राशी होती है, जो मित्र घर होते हैं, वो सम में आपको इस टेबल में दिखा रहे हूं, आप इसको देखके समझ सकते हैं, अब आपने अपना शुक्र देखना है, और शुक्र देखना है कौन से नंबर में है, अब इस टेबल से मैच कर लीजे, कि आपको पता चल जाएग कि आपका शुक्र अच्छा है नहीं है या सम है यानि कि सम का मतलब अच्छा भी नहीं है खराब भी नहीं है बीच का है आपको average result देगा average फल देगा दूसरे नंबर का जो ग्रह होता है जो धन के लिए बहुत जरूरी है वो है बुद्ध हमारे वैपार का कारक है बुद्ध लक्षमी का कारक है बुद्ध बुद्धी का कारक है वाली का कारक है अगर आपके जीवन में धन की कमी है तो बुद्ध के स्तिती देखने भी बहुत जरूरी है तो अब अपनी बुद्ध ग्रेक स्तिति देखिए कि कौन सी राशी में बैठा है बुद्ध 12 नमबर राशी में नहीं होना चाहिए जहां मीन राशी है 12 नमबर लिखा है अगर आपका बुद्ध वहां है तो पक्का भाईया गडबढ है फिर तो आपको उसको ठीक करना पड़ेगा है तो आपकी लिए अच्छा है और इसके लिए बुद्ध अच्छा है या नहीं कौन से अंबर आपके राशी में बैठा है वो टेबल देखिए और उस टेबल का स्क्रीनशोट भी आपने सकते हैं देख करके कि आप अनुमान लगा लिजे कि आपके लिए बोत अच्छा है, पुरा है या सम है। अब बात करते हैं तीसरे ग्रेकिल, ब्रहस्पति. ब्रहस्पति ग्रे अगर आपका अच्छा होगा, तो आपके लाइफ में कहीं न कहीं से आपको एक अच्छा जीवन दिला ही देगा। मान सम्मान रहेगा, सुसाइटी में लोगों के बीच में आपकी धाब जमेगा। आप जहां जाएंगे लोग आपको एक अच्छा इंसान समझेंगे, एक सम्मानित व्यक्ति समझेंगे, आपकी मान प्रतिष्ठा तो बढ़ेगी, साथ में धन व्यवस्ता भी बढ़ेगी, क्योंकि आज केस कल्यूप में जिसके पास धन है, उसके पास नाम भी है, उसके पास जिसके पास पैसा है, उसके पास लोग भी है, उसका एक अच्छा सोशल सर्कल भी, तो ब्रहस्पती अगर अच्छे होंगे तो धन के रस्ते भी बनाएंगे, नाम भी देंगे, सममान भी देंगे, अब आपने दीखना है अपनी जणन्मकुरली में ब्रहस्पती कौन इसी आशी में बैठा है अगर दस नमबर आशी में बैठा है मतलब कि नीच का है नीच का है तो बिल्कुल खराब हो गया आपको हमेश्या सम्मान में नहीं मिलेगा और धन से भी तंग रहेंगे अगर आपका जो ब्रहस्पती ग्रह है वो अच्छी जगे बैठा है यानि कि चार नमबर राशी में बैठा है करक राशी में बैठा है तो उच्छ का है अच्छे फल देगा अपनी ही राशी में बैठा है धनू में बैठा है मीन में बैठा यानि 9 नमबर में है 12 नमबर में त द्धन की स्तिती के लिए लेकिन एक बेसिक आईडिया मैंने आपको दे दिया है अब इसमें मालीजी कोई ग्रह आपका किसी क्रूर ग्रह के साथ मैठा है तो उसका प्रभाव कम हो जाएगा किसी ग्रह की दृष्टी उस पर पढ़ रही है लाहू की तू परिशान कर रहे है तब भी दिक्कत आती है लेकिन फिर भी मोटा मोटा इससे आप अंकलन कर सकते हैं कि आपके धर की स्तिती जीवन भर कैसी और कैसे इसको बढ़िया भी करना है वो भी मैं आपको लास में बताऊंगी तो वीडियो को छोड़ के मच जाएगा अब दूसरी एक और चीज आपक इकादश घर यानि कि 11 ऐंकर यह बहुत इंपोटन्ट यानि कि अगर नंबर करना कोई अच्छा घर करें तो फल देगा अपकी 11 कर गदर में अच्छा है तो आपको फल डेगा या तीनों में से जो मैंने आपको बताए है शुक्र बुद्ध और ब्रस्पति अगर यह बैट तो नहीं बैठा है अच्छे घर है कि नहीं और वह अच्छी राशी में है कि और ऐसे ही इसके आगे भावेश्च की स्थिति भी देखी जाती है यानि कि उस भाव का स्वामी है उसकी स्थिति क्या है उसके हसाब से भी हम देखते हैं लेकिन इससे आपको एक आइडिया लगय लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि परेनाम अच्छा नहीं आ रहा है मुझे वो रिजर्ट जो मेरी महनत का मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है तो मैं आपको इन तीनों ग्रह को अच्छा करने के लिए उपाई बता रही हूँ इस उपाई को आप फॉलो करिए छोट में आपको आगे क्या करना है वो बताओं को शुक्र करें अच्छा नहीं है आपको पता चल गया है नीच राशियों में बैठा है या शत्रू राशी में बैठा है ऐसे में क्या करेंगे शुक्र को अच्छा करो बल्वान करने के लिए क्या करो उसके लिए आपको रोजाना पर्फ्यूम का यूज करना है, नाच्छल इत्र या पर्फ्यूम आप लगाना शुरू करें, अब ये मत कहना कि गुरुमा आमें अच्छा नहीं लगता है, अरे आपको नहीं अच्छा लगता है, शुकर देवता को लगता है, उनके खुशी के लिए आपको लगाना है, अच आपको आने वाले कुछ रीडियोस में आपको कौन इसा फीवरिबल आपके लिए परफ्यूम है आपकी राशी के हिसाब से को बताऊंगे। लेकिन आप शुक्र को अच्छा करने के लिए कोई साभी परफ्यूम लगाऊ वो काम करें। दूसरा है आपको अपने नहाने की पानी की जो पाल्टी है उसके अंदर जो बड़ी इलाइची रहती है काली रंगी वो आपने डाल लेगे। उसे डाल करके आप रोजाना स्नान करों और उसके बाद आप उसको किसी मिट्टी में फैक देना ना तो डस्पिन में फैकना ना दिखो कि 21 दिन के भीतर भीतर आपका शुक्र आपको अच्छा फल देने लगा है अगर आपको दिखा आपका बुद्ध अच्छा नहीं है और हां एक और प्रश्ट आप लोग करेंगे कि क्या हम सारे उपाई कर सकते हैं तो तीनों ग्रह के उपाई भी आप साथ में कर सकत होना है एक मुर्थी और विगोले के बाद जब बुलायम हो जाए सुभे के समय अपने खाने से पहले उसे पक्षियों में या कबूतरों के बीच में डाल दीजिए दूसरा उपाई करना है आपके आसपास जो भी माता का मंदिर हो तेवी मा का मंदिर हो वहां सेवा करो तन कर लिजिए के आपने किसी गुरुपुल जहां पर के वैदिक शिक्षा दी जाते हो जहान बच्चों को धरम सिखाया जाता हो अच्छा ज्यान दिया जाता हो वहां पुछ भी सेवा करनी है या तान करना है यहां दान करनी से ब्रहसपती बहुत प्रसट होगी आपको अच् जितना साफ करोगे, जितना अच्छा रखो के रूसाना, आपकी प्रहिस्पति उतनी प्रसंद होते जाएं। अब एक मिस्टेक आप हमेशा करते हैं। उपाई तो खूब करते हो, कहते हो लगते नहीं हैं। अरे भईया, उपाई करते हो, तो प्रार्थना भी तो किया करूँ। भगवान को ये भी तो बताओ, प्रभू मुझे ये चाहिए। कल्यूग में तो माता, अगर उसके सामने रो नहीं तो भो भी दोते ही पिलाते। तो आपको अपने परमपिता, परमेश्वर, अपने ईश्वर, अपने देवता को बताना तो पड़ेगा, कि प्रभू इस हेतों हम ये उपाई कर रहे हैं। तो आप सभी उपाई का करते समय प्रार्थना अवश्वर, अपने इश्ट से, उस देवी देवता से, जिसके लिए आप कर रहे हैं उनसे प्रार्थना करोगे, वो प्रार्थना में इतनी शक्ति, इतना भाव होता है, कि वो उन तक जरूर पहुचेगा, और वो विवश हो अश्ड़ सिरा उनसे चेम इतनी थील प्राथने घए उनसाओ धलूर अपाई करते समया झाल, अबड़ाता हैं, उनसे ओलूर प्रार्थने हैं, तो आप कर ए tau कि अक्रिषनी एंसे हैं, इतना उनसे बढ़ाई हैं, तो ये अवटे हैं, आप उनसे प्रिएर रहाएं कर वहा